बिल्कुल ढीला छोड़ दो, समझ में आ गया। और इमेजिन करो, इमेजिन करो आप जिस भगवान को मानते हो, जिस गॉड को मानते हो, आप जिस भाषा में मानते हो, आप जिस संप्रदाय संस्कृति में आप मानते हो, आप सामने इमेजिन करो कि वो पर्सन, वो पर्सन जो है उसकी गोल्डन एनर्जी आपके सामने है। आप इमेजिन करो कि पूरे आपके सामने गोल्डन एनर्जी है, जैसे कोहरा होता है, जैसे कोहरा होता है, इस तरीके से गोल्डन एनर्जी आपके सामने है। क्या है आप मुझे बताओ जरा, गोल्डन एनर्जी आपके सामने है, बिल्कुल आप वैसा इमेजिन करो। समझ में आ गया? अब आप उस गोल्डन एनर्जी के अंदर घुस जाओ, फील करो उस गोल्डन एनर्जी को। समझ में आ गया? आप जिसको भी मानते हो ये आप महसूस करो कि वो गोल्डन एनर्जी आपको टच कर रही है। समझ में आ गया? आपके फेस को टच कर रही है, आपके हाथों को टच कर रही है, आपके दिमाग को टच कर रही है, आपके एक एक सेल को टच कर रही है, सेल के अंदर न्यूक्लियस को टच कर रही है, सेल के अंदर इंट्रासेल्युलर जो मेमोरी है उसको टच कर रही है। आप उसको इमेजिन करो कि वो एनर्जी आपके अंदर तक पेनिट्रेट कर रही है और आप बस thank you करो। समझ में आ गया? इमेजिन करो और सांस लो तो महसूस करो वो एनर्जी आपके अंदर जा रही है। सांस लो और महसूस करो वो एनर्जी आपके अंदर जा रही है। और अब जब सांस निकालो तो महसूस करो कि आपके अंदर का डर, frustration, anger, fear of failure, हार का डर, ये सब निकलता जा रहा है। समझ में आ गया? सब निकलता जा रहा है। ये विश्वास करो कि आपका सिलेक्शन होगा और नहीं हुआ तो उससे बड़ा कुछ होगा। समझ में आ गया? दुनिया में बड़ी से बड़ी कंपनी, आप ये समझो जरा, कोई किसी मेडिकल कॉलेज में जाने वाले, किसी आईआईटीएन ने, किसी ने नहीं बनाई, किसी एमआईटीएन ने नहीं बनाई, सबने ऐसे लोगों ने बनाई है जो अर्ली स्टेज में फेल हुए हैं और उसके बाद उन्होंने अपने आप पे विश्वास किया है। तो सांस लो, फिर से सांस लो और उस गोल्डन एनर्जी को अपने अंदर आने दो। समझ में आ गया? अपने एक एक सेल के अंदर पहुँचने दो, महसूस करो गोल्डन एनर्जी आपके अंदर जा रही है। और जब सांस निकालो तो महसूस करो ये गया डर, ये गया फ्रस्ट्रेशन, ये गया एंगर, ये गया फियर ऑफ फेलियर, सब कुछ चला गया, सब कुछ जो है वो बाहर चला गया। समझ में आ गया? अब आप देखो जैसे ही ये सब कुछ चला गया तभी दरवाजे खुलते हैं। आप देखो आपके सामने उस गोल्डन एनर्जी में एक दरवाजा खुल गया। गोल्डन एनर्जी में क्या खुल गया? एक दरवाजा खुल गया। समझ में आ गया? ये दरवाजा तभी खुलेगा जब ये सारी एंगर, फियर, फ्रस्ट्रेशन ये सब निकाल दोगे। अब उसमें चलते चले जाओ। अब उसमें क्या करो, चलते चले जाओ, उसके अंदर जाते जाओ, उसके अंदर जाते जाओ, गोल्डन एनर्जी के अंदर जाते जाओ, अंदर जाते जाओ, उस गोल्डन एनर्जी के अंदर चले जाओ, गोल्डन एनर्जी के अंदर चलते चले जाओ, गोल्डन एनर्जी के अंदर। अब चले जा रहे हो, चले जा रहे हो, चले जा रहे हो और देखो जरा क्या है।
सामने मेडिकल कॉलेज लिखा हुआ है। आपने देखा होगा अभी स्टूडेंट मेडिकल कॉलेज के सामने ऐसे फोटो खिंचा के भेजते हैं, ऐसे पीछे लिखा होता है, ऐसे फोटो खिंचा के भेजते हैं, भेजते हैं कि नहीं भेजते? तो आप इमेजिन करो वो गेट आपके सामने है। वो गेट क्या है आपके सामने है। समझ में आ गया? आप उस गेट के अंदर चले जाओ। चले गए। अब देखो जरा, अब खुद को देखो जरा, एक बार खुद को इमेजिन करो, क्या पहना हुआ है आपने? ये तो व्हाइट कलर का एप्रन है। क्या है ये व्हाइट कलर का एप्रन है? आप मुझे बताओ जरा, गले में क्या है? स्टेथोस्कोप है। हाथ में देखो क्या है? बुक्स रखी हुई है। समझ में आ गया क्या रखी हुई है? बुक्स रखी हुई है। चलते चले जाओ, क्या फील कर रहे हो, कैसी फीलिंग आ रही है, इसको इमेजिन करो, कैसी फीलिंग आ रही है। देखो साथ में आपके पापा भी हैं क्या, आपकी मम्मी भी हैं क्या, आपका छोटा भाई, आपकी छोटी बहन भी है क्या, आपके दादा दादी भी हैं क्या आपके साथ में? और उनके चेहरे को एक बार आराम से देखो, उस चेहरे में क्या है, हंसी है या खुशी है? उस चेहरे में कितनी खुशी है, कितनी खुशी है उस चेहरे में। आगे चलते जाओ, कितने ज्यादा खुश हैं, सबके चेहरे पर एक प्राउड है कि हमारा बेटा डॉक्टर बन गया, हमारा बेटा अब और अच्छा डॉक्टर बनेगा, एक अच्छा इंसान बनेगा। अब उनको बाय करो और कॉलेज के इन अंदर चले जाओ। देखो आपका लेक्चर हॉल, देखो लेक्चर हॉल में ऐसे सीढ़ियां बनी हुई हैं, स्टेप स्टेप ऐसे करते हुए बनी हुई है। अब लेक्चर हॉल में जाके बैठ जाओ। देखो सभी लोग आपकी तरह ही हैं, सबके चेहरे पर खुशी है। ये सभी वो लोग हैं जिन्होंने इस एंगर, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन को जीता है। ये सभी वो लोग हैं। कैसी फीलिंग आ रही है आपको, बताओ जरा। अब सामने कोई टीचर आया, उसने बोला अपने आप को इंट्रोड्यूस करो। अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस कर रहे हो? माई सेल्फ डॉक्टर दिस, बोलो इस चीज को, मेरा नाम डॉक्टर ये है, मैंने नीट में इतने मार्क्स लाए हैं, मैं यहां से बिलोंग करता हूं, अपना इंट्रोडक्शन दो इस तरीके से। समझ में आ गया, मैं आगे जाके ये बनना चाहता हूं, मैंने ये कॉलेज इसीलिए लिया, I am proud of myself और मैं बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली हूं। ये बोलो, कैसा आपको फील हो रहा है, बोलो इसको। समझ में आ गया, बोलो इसको, इस बात को आप समझो। अब कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? अब वापस लौट के आओ, अब वापस लौट के आओ, उसी गोल्डन एनर्जी में वापस एंटर कर जाओ, जिस रास्ते से गए थे उसी से वापस आ जाओ। गेट से बाहर निकलो, खुद को देखो, आप सामने बैठे हुए हो, दिख रहा है? अब आप मुझे बताओ आपके चेहरे पर खुशी है? अब बढ़िया से धीरे धीरे अपनी आंखें खोलो, अपने हाथों को इस तरीके से ऐसे रब करो, हाथों को क्या करो, इस तरीके से रब करो और अपने चेहरे पर लगाओ और कैसी फीलिंग आ रही है मुझे बताओ। ये meditation, ये meditation जो है आप बिल्कुल धीरे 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 आप रोज करिए, आपको धीरे धीरे ये रोज आपको अच्छे से बनने लगेगा। याद रखना, इमोशंस क्वांटाइज्ड नहीं होते, इनकी क्वांटिटी नहीं होती। समझ में आ गया? कभी भी इनका क्वांटिफिकेशन नहीं किया जा सकता। आप जो फील करोगे वो लगने लगेगा। समझ में आ गया? जो भी आप फील करोगे वो लगने लगेगा और जैसा लगने लगेगा वैसा होने लगेगा और जैसा होने लगेगा वैसा आपकी तरफ आने लगेगा। याद रखना, ये बहुत बड़ा सीक्रेट बता रहा हूं। कितनी सारी बुक्स आप पढ़ लेना, कितनी सारी आप बुक्स पढ़ लेना, बड़े-बड़े लीडिंग साइंटिस्ट की आप बुक पढ़ लेना और आपको यही पता चलेगा कि जो मैंने आपको बताया है कि आपको तब जाके पता चलेगा कि हाँ उन्होंने यही बात बोली है। समझ में आया? तो चलिए क्लास स्टार्ट करें। मुझे।